कि राजद के विधायक, कई ऐसे विधायक हैं जो NDA समर्थित दलों के संपर्क में हैं और उन्हें डर है कि कहीं खरमास के बाद राजद के विधायक टूटकर NDA में शामिल दलों के साथ नहीं चले जाएं।
ये नीतीश कुमार जी को ऑफर देके क्या करेंगे? नीतीश कुमार जी ने तो इनको अपनी ही गठबंधन से किक आउट कर दिया था, सरकार से निकाल दिया था।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities. मैं हूं आपके साथ शिवम। राजद के प्रदेश अध्यक्ष jagdanand singh के बयान के बाद जो बिहार की सियासत है वो तेज हो गई है। आरोप प्रत्यारोप का जो दौर है वो जारी है। आपको बता दें कि जहां एक तरफ राजद के नेताओं का यह कहना है कि खरमास के बाद बिहार में बड़ा खेला होने वाला है, उसी को लेकर जब आज हमने बीजेपी के प्रवक्ता निखिल आनंद के साथ साथ हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के राष्ट्रीय प्रवक्ता दानिश रिजवान से बात की तो उन दोनों लोगों ने भी साफ तौर पे कह दिया है कि बिहार में खरमास के बाद तो बड़ा खेला होने ही वाला है। राजद के कई जो विधायक हैं वो NDA के नेताओं से संपर्क में हैं। क्या कुछ कह रहे हैं दोनों पार्टी के प्रवक्ता, पहले आप वो सुने।
देखिए, राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष jagdanand singh जी का जो ऑफर आया है, ये ऑफर उनके डर का नतीजा है। राष्ट्रीय जनता दल के आला कमान को पता है कि राजद के विधायक, कई ऐसे विधायक हैं जो NDA समर्थित दलों के संपर्क में हैं और उन्हें डर है कि कहीं खरमास के बाद राजद के विधायक टूटकर NDA में शामिल दलों के साथ नहीं चले जाएं। इसलिए अपने विधायकों को गोलबंद करने के नजरिए से jagdanand singh जी अब खुद को सरकार के साथ बता रहे हैं। अगर jagdanand singh जी को लगता है कि नीतीश कुमार जी अच्छा काम कर रहे हैं तो काम की तारीफ करें ना, सिर्फ ये करें हम आपको साथ देंगे। अरे क्या साथ देंगे? शराबबंदी के कानून पे खुले मंच पे कहिए कि कानून अच्छा है, हमारी यात्रा है उसकी तारीफ करिए। आप काम के खिलाफ भी बोलते हैं और कहते हैं हम आपके साथ खड़े हैं, कैसा साथ खड़े हैं? ये सब अपने विधायकों को एकजुट करने का तरीका है। राजद के विधायक टूट रहे हैं, इस टूट को बचाने के लिए jagdanand singh जी ने इस तरीके का बयान दिया है।
राष्ट्रीय जनता दल को दिन में सुहावने सपने देखने से भारतीय जनता पार्टी रोक नहीं सकती है और राष्ट्रीय जनता दल के लोगों को आश्वस्त हो जाना चाहिए। क्या 2015 में जिन मुद्दों पर सरकार बनी थी उसके बाद नीतीश कुमार जी ने गठबंधन से किक आउट कर दिया था आरजेडी को, क्या उन मुद्दों को नीतीश कुमार जी ने भुला दिया है? अब आरजेडी के लोग बेचैन हैं। सत्ता से बाहर आरजेडी जो परिवार की पार्टी है ज्यादा दिन तक नहीं रह सकती है। ऐसा लगता है कि धन की कमी इनको हो गई है। अब इनको उगाही संस्कृति फिर से खड़ी करनी है। अब सरकार में आने के लिए बेचैन है। पहले विपक्ष की भूमिका तो सही से निभा लेते।
और जिन मुद्दों पर स्पेशल स्टेट और स्टेटस की बात कर रहे हैं तो उस पर शीर्ष नेता जो इकोनॉमिस्ट हैं वो आपस में विमर्श करेंगे, बात करेंगे, निर्णय लेंगे। और मेथोडोलॉजी की बात है, तथ्य आधारित बातें हैं, इस पर नाहक राजनीतिक तूल नहीं देना चाहिए। और जाति जनगणना का सवाल है तो लालू जी को पहले कांग्रेस से पूछना चाहिए कि यूपीए की सरकार में थे, 2011 में जाति जनगणना कराने का कमिटमेंट करके कांग्रेस ने 5000 करोड़ रुपए जो खर्च किए, जो कास्ट सेंसस के नाम पर सैंपल सर्वे कराया और 5000 करोड़ रुपए पब्लिक एक्सचेकर को चुना लगाया, तो आखिर ऐसा कांग्रेस ने क्यों किया? अब इन मुद्दों को लेकर के राजनीति का प्रोपेगेंडा खड़ा कर सकते हैं, क्योंकि आरजेडी के पास राजनीति का मुद्दा नहीं बचा है और ऐसा लग रहा है कि आरजेडी और RJD के नेता पिछड़ते जा रहे हैं, उनके लिए सत्ता में वापसी एक कठिन अभियान लग रहा है। तो ये तरह-तरह का ढिंढोरा पीट रहे हैं, प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, ल्यूक्रेटिव ऑफर दे रहे हैं। और ये नीतीश कुमार जी को ऑफर देके क्या करेंगे? नीतीश कुमार जी ने तो इनको अपनी ही गठबंधन से किक आउट कर दिया था, सरकार से निकाल दिया था। इनको इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए आरजेडी के लोगों को। राजनीति इस तरह के ऑफर्स से नहीं चलती।
तो आपने साफ तौर पे सुना, जहां एक तरफ राजद नेताओं का यह कहना है कि बिहार में खरमास के बाद बड़ा खेला होने वाला है, जिसका जवाब आज सत्ता पक्ष के नेताओं ने दे दिया है और साफ तौर पे कह दिया है कि खरमास के बाद तो खेला होने वाला ही है, पर राजद के कई जो विधायक हैं वो NDA नेताओं के संपर्क में हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि जिस तरह से लगातार राजद नेताओं की तरफ से यह दावा किया जा रहा है कि खरमास के बाद बड़ा खेला होने वाला है बिहार की राजनीति में, ये तो अब आने वाले वक्त में ही पता चल पाएगा। बहरहाल आप बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।